राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है हालात। वाह भाभी, आपकी ये तो साड़ी बहुत सुंदर है। रात के कार्यक्रम में क्या मैं इसे पहन लूं? वो क्या है ना, मेरा एक बैग घर पर ही रह गया है। अब तो जब जतिन कल जाएंगे तभी सामान आ पाएगा। पर दीदी, ये पीले रंग की साड़ी मैंने कल हल्दी के कार्यक्रम में पहनने के लिए रखी है। आप अलमारी में से कोई और साड़ी ले लीजिए। खुशी ने अपनी अलमारी खोलते हुए कहा, रहने दो भाभी, नहीं देनी तो कोई बात नहीं। मेरी अगर मजबूरी नहीं होती तो ऐसी साड़ियों को तो मैं भाव तक ना दूं। वैसे भी जिस साड़ी पर आप इतना इतरा रही हैं ना, वो कौन सा आपने अपने पैसों से ली है, मेरे भाई ने ही आपको दिलवाई है। गुंजन ने गुस्से में बोलते हुए कहा। गुंजन इस घर की बेटी है जो अपने चाचा के लड़के की शादी में शामिल होने अपने मायके आई है। गुंजन जब से यहाँ आई है उसकी नजर अपनी भाभी के सामान पर ही लगी हुई है। क्या हुआ बहू, तुम लोग अभी तक बाहर क्यों नहीं आई? सास प्रतिमा जी ने कमरे में घुसते ही कहा, देखिए ना माँ, मैंने भाभी से पहली बार एक साड़ी क्या मांग ली, उन्होंने तो तुरंत ही मुझे मना कर दिया। गुंजन, ये तुम ननद भाभी का मामला है, मुझे इसमें बीच में मत डालो, प्रतिमा जी ने कहा और कमरे से बाहर आ गई। माँ माँ बोलते हुए गुंजन प्रतिमा जी के पीछे पीछे आ गई। माँ, तुमने देखा ना भाभी कितना खर्च करती है, अभी साल भर भी नहीं हुआ उनकी शादी को और कम से कम पंद्रह नई साड़ी और खरीद ली। अरे मेरे भी देवर और ननद की शादी हुई थी, पर मैंने तो अपनी शादी के कपड़ों में ही काम चला लिया था। और एक ये है, इन्हें हर रिवाज पर नए ही कपड़े चाहिए। गुंजन ने प्रतिमा जी के कान भरते हुए कहा, गुंजन, तुमने उसकी अलमारी क्यों खोलकर देखी? अब माँ अपने ही घर में चीजें छूने से पहले मुझे किसी की इजाजत लेनी पड़ेगी क्या? और फिर अभी तक तो मैं ही आपके साथ पूरा घर संभालती आई हूँ। तब की बात और थी, तब बहू नहीं आई थी। अब इस घर पर तुमसे ज्यादा उसका हक है। तुम्हारा अपना घर तुम्हारा ससुराल है, तुम्हें अपने कमरे में जो करना है वो करो, पर आगे से बहू की किसी भी चीज को हाथ लगाने से पहले एक बार उसे जरूर पूछ लेना। प्रतिमा जी ने गुंजन की डांट लगा ही रही थी, तभी खुशी उनके कमरे में आ गई। दीदी, आपको ये साड़ी पसंद है ना, तो पहन लीजिए। मेरे पास एक पीले रंग का लहंगा भी है, मैं कल उसे पहन लूंगी। खुशी ने साड़ी आगे करते हुए कहा। नई भाभी के सामने अपनी माँ से ही डांट गुंजन को बर्दाश्त नहीं हुई और वह साड़ी वहीं फेंक कर चली गई। दीदी सुनिए तो, खुशी जाने दो उसे, कोई छोटी बच्ची नहीं है।
उसे खुद समझना चाहिए कि हर समय की जिद अच्छी नहीं होती। तुम जाकर अपना काम करो, प्रतिमा जी ने उसे रोकते हुए कहा। पूरा एक साल में खुशी ने कभी भी गुंजन को इस तरह से व्यवहार करते नहीं देखा था। उसका मन उसके इस तरह के व्यवहार से अचंभित थी। नहीं माँ, एक बार मुझे दीदी से बात कर लेने दीजिए, हो सकता है कोई और बात हो। कभी कभी हम जो सोचते हैं वैसा नहीं होता। खुशी एक बार फिर से पिल्ली वाली साड़ी लेकर गुंजन के पास चली आई, पर इस बार भी गुंजन के रवैये फिर से वही था। पर खुशी ने मन में ठान ही लिया था कि वह गुंजन दीदी से मन की बात निकलवा कर ही रहेगी। खुशी के बार बार अपनत्व और प्यार ने गुंजन को तोड़ दिया और उसकी रुलाई फूट गई। भाभी मुझे माफ कर दो, मैंने आपसे साड़ी मांगी, मेरा कोई बैग ससुराल में नहीं छूटा है। इस बार जरा प्रतीक का हाथ तंग है, इसीलिए मैं नई साड़ियाँ और कपड़े नहीं ले पाई। पर यहाँ सब लोगों को जब नए कपड़े पहनते देखती हूँ तो मेरा भी मन करने लगता है। जैसा खुशी समझा रही थी ठीक वैसा ही सच निकला। खुशी बहुत संपन्न परिवार से तो नहीं थी, इसीलिए उसने तुरंत ही अपनी ननद गुंजन की परेशानी को भांप लिया। कोई बात नहीं दी, अगर ऐसी बात है तो मैं भी आपके साथ अपने पुराने ही कपड़े पहनूंगी, फिर तो हम दोनों एक जैसे ही रहेंगे। खुशी ने गुंजन के आंसुओं को पोंछते हुए कहा, सच मेरा भाई बहुत भाग्यशाली है जो उसे आपके जैसी समझदार जीवन साथी मिली है। गुंजन ने खुशी को गले लगा लिया। भाग्यशाली तो मैं भी कम नहीं हूँ जो मुझे बड़ी बहन जैसी ननद मिली है। अब कार्यक्रम का समय हो रहा है, बाहर चलते हैं। खुशी जैसे ही बाहर निकली तभी प्रतिमा जी ने उसे पीछे से पकड़ लिया। मैं अपनी बेटी को कभी समझ ही नहीं पाई कि उसे ये भी परेशानी हो सकती है। उसने भी मुझे कभी खुद नहीं बताया। पर अब तुम चिंता मत करो, मैं अभी बाजार ले जाकर उसे महंगी और सुंदर ड्रेसेज दिलवा लाती हूँ। नहीं माँ, जो एक गलती गुंजन दीदी ने की है वही गलती एक बार फिर आप नहीं कर सकती। नए कपड़े खरीदना इस समस्या का हल नहीं है। इससे हम न केवल गुंजन दीदी की अपितु जतिन जीजू की भी बेइज्जती कर देंगे। समस्या सदा एक जैसा नहीं रहता। आज उसके पास नहीं है तो क्या हुआ, कल उनका समय फिर से अच्छा हो जाएगा। खुशी ने हंसते हुए कहा, पर बहू तू भी पुराने। कोई बात नहीं माँ, मैं अपनी दीदी के लिए इतना भी नहीं कर सकती क्या? चलिए अब देरी हो रही है। खुशी जैसी समझदार बहू और गुंजन को दिए गए संस्कार का नतीजा पाकर प्रतिमा जी की आंखों में से खुशी के आंसू बह रहे थे।
सच दोस्तों, हर बार नंदे गलत नहीं होती, कभी कभी हालात भी गलत बन जाते हैं। जरूरत है तो बस उन्हें समझने की। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय हमें comment करके जरूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।